पुरानी भिला इस्तित विश्वास पुलिस वेलफेर पेट्रोल पॉंप में पिछले 6 वर्षों से कारेड़त कर्मी तोमेश कुमार ठाकुर की 27 साल के उम्र में हुई आकस्मिक निधन के पश्चाद पेट्रोल पॉंप प्रबंधन ने नेक पहल करते हुए पुलिस अधिक् पेट्रोल पंप मेनेजर एसई शेक मुस्ताख ने ग्रेंड एसे निउस से पेट्रोल पंप की गतिविधियों से संबंधित खासबाचीत की आई देखते हैं खासबाचीत के मुख्य अंज नमस्कार दर्शकों ग्रेंड एसीन निउस में एक बार फिर आप सभी का स्वाग और हमारे साथ हैं शेक मुस्ताख जी हां शेक मुस्ताख सर्ज दो साल से यहां पर अपनी सिवाएं दे रहे हैं पुरिस प्रेट्रोल पंप में चाहे किसी कर्मी की तबियत खराब हो या उसके पारिवारे की स्थिती दैनी हो प्रशासन के साथ सहयोग लेते हुए और सहयो खुद करते हुए ये उनके परिवार तक राहत प्रदान करने का काम करते हैं हाल ही में हमने देखा एक मृतक परिवार को उसकी माता को सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं और जानने के इन से किस तरह की पहल थी और आगे भी क्या पहल की जाएगी सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे मैं पुलिस पेट्रोल पंब इंचार्ज शेख मुस्ताक हमारे यहां पर एक तोमिश्वर ठाकूर बोल के भिलाई तीन पुलिस पेट्रोल पंब का एक नोजल मैन था जिसकी आज से मई महने में उनकी एक्सिडेंट में डेथ हो गई थी तो डेथ होने के बाद में हमको आरवाई होती है बैंक मेनेजर से हमने बात किया कि हमारे करमचारी का आपके हां पर सेलरी पेकेज पे जो कॉर्परेट पेकेज बोलते हैं उस पे बीमा है तो उसको क्या क्या फैसलेटी वगरा क्या है तो उनने हमें बताया कि आप यह डॉक्मेंट्स को पूरा करिए वो पूरा करने के बाद ने फिर हमको वहाँ से क्लेरेंस मिला मिल क्लेरेंस हमको जब मिला उसके बाद हमने उनके परिवार को बताया कि हम पेट्रोल पम पुलिस पेट्रोल पम के माध्यम से सेलरी कॉर्परेट पेकेज पे आपके बेटे का बीमा हुआ था उसमें आपको आट स्टमान एस्पी साहब श्रीअभिशेक पल्लव सर्च के मामाद हातों से उनकी माता जी को HDFC बैंक के माध्ध्यम से आठ लाक रुपए का चेक उनको दिया गया इसकी शुरुवाद कप की गई थी आपने बताया ताक कालिक जो स्पी थी उनकी दवारा बीस में काफी पहल की गई थी एक्शल में मेरे को इस पेट्रोल पंप में तकरीवन दो साल हो रहे हैं प्रभार में और पहले मुझसे पहले मैं इन लड़कों की जो सेलरी थी दूसरे बैंक में जाय करते थे उसके बाद हमारे एक परिची थे HDFC वाले वो हम से मिलने के लिए आया थे और उनने हम से कहा कि भई आपके अंडर में तीन पुलिस का पेट्रोल पंप है तो आपके करमचारियों का जो सेलरी है वो आप हमें हमारे बैंक में भेजिये तो उसको कॉर्परेट सेलरी बोलते हैं तो कॉर्परेट सेलरी के बेस पे हम आपके सारे जितने भी प्राइवेट वरकर हैं उनका हम जो है बीमा करेंगे चाहे नॉर्मल डेथ में हो चाहे एक्सिंडेटल डेथ में हो तो मैंने इस चीज को उस वक्त के ततकालिक स्पी श्री प्रशान ठाकुर सर जो वर्तमान में धमदरी में स्पी है उनको मैं लाए उनके इंसुरेंस अपने कॉर्परेट वेतन के बेस्पे हो रहा है अगर आपकी आग्या हो तो अपने इनका HDFC में खाता करवा करके इनको कुछ बेनिफिट दिया जाए करके तो वो तुरंद बोले हमारे प्रशान ठाकुर सर ने ततकालिक स्पी ने किये बहुत अच सालवाद आज जब जाने वाले विचारे तो चले गए और लेकिन उनके जो गरीब परिवार हैं उनके उस प्रशान ठाकुर सर के मतलब मेहनत से या उनके आदर विचार के कारण जी हमने ट्रांसफर किया और जो उनके परिवार को आठ लाक रुपे का चेक मिला हमारे वरत माने स्पीसरी अभिशेक पल्लाव सर ने हमें कहा कि और भी जितने भी अपने करमचारी हैं इन सब को आप सेलरें कॉर्परेट पैकेज में रखिए और जिनसे की आगे पुलीस परिवार के पुलीस पेट्रोल पम के करमचारीयों को ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट हम हमारे पुलीस की तरफ से मिलता रहे करके स्टेट हेड हैं उनसे मैं बोलूँगा कि भई निवेदन करूँगा कि आप लोग भी अन्य जो प्राइवेट पेट्रोल पंप हैं उनके भी आप ओनर्स लोग को बोलिए कि आप अपने करमचारियों का ऐसे बैंक में आप सेलरी भेजिए कि जो कॉर्परेट वेस्ट पे उन हैं यह मेरा बाकी तीनों पेट्रोल पंप के इंडियन आइल के अपसरों से निवेदेने कि आप इस वर ध्यान दे तो ज्यादा बेहतर रहेगा शहर में लगभग तीन पेट्रोल पंप जो संचालित होते हैं और सैक्डों यहां करमी काम करते हैं कोरोना काल में भी ऐसा दे गई और अगर आर्थिक मदद की बात की जाए तो भी काफी पेट्रोल पंप से सहायता की गई थी यह पहल कैसी थी बताएंगे जी मैंने बताया कि मुझे इस पेट्रोल पंप में आए हुए दो साल हुए तो मेरे ततकालिक उस वक्त जो प्रथम इस पी साहब थे जब मैं तता श्रीमान अजय आदव साहब थे जो वर्तमान में अभी आई जी स्तर की अधिकारी हैं तो उनसे मैंने इन करमचारियों के बारे में बोला था कि सर यह हमारे पुलीस पेट्रोल पंप के करमचारी हैं और मैं चाहता हूँ कि कम से कम इनको हमारे पुलीस हॉस्पिटल मे एक सुविधा दी जाए इनको और इनके परिवार को डॉक्टरी फैसलेटी दी जाए तो मेरे उस आग्रह को हमारे ततकाली के स्पिसरी अजय आदव साहब ने स्रीहर्स विकार किया और उनने कादेश निकाला कि ठीक है पुलीस पेट्रोल पंप के जो करमचारी हैं वो हमा किया तो हम उस वक्त क्योंकि सेलिंग कम होता था लेकिन हम फिप्टिन डेस का हम लोगों को पाली पाली में बुलाते थे कि पंदरा दिन आप आईये पंदरा दिन घर में रहिये फिर दूसरी पाली वाले पंदरा दिन आईया पंदरा दिन घर में रहिये तो उस वक्त हमार लड़कों ने बहुत अच्छा मेहनत किया, हमारे पुलीस के से चाहे लाइन आराई साही बोलिये, लाइन डेस्पी साब बोलिये, माइक थ्री साब बोलिये, सब ने हमको सपोर्ट किया और हमें बराबार बर मार्क दर्शन देते रहे, कि बच्चों से बोलिएगा कि भई सैन प्रोना ग्रुसित हो गया था, उसको फिर आप राजनाद गाउं हॉस्पिटल में उनको फिर ट्रीटमेंट के लिए भरती किया गया, उनकी पतनी के द्वारा फिर बताया गया कि इस टाइप का है सर और हमें पैसे की जरुवत है, आर्थिक प्रॉबलम है, हमने अपने उस पर से 80,000 रुपए दे करके उनकी मदद करे और आज ओ लड़का हमारे बीच में अच्छा खासा भगवान की महरबानी से नौकरी करना है, बहुत अच्छे पहल थी सर, ये पेट्रॉबम की और कर्मचारियों की और खास कराब की भी, बीच में देखा गया था, एक कार आकर रुपती है, अग्यात लोग उसमें से उतरते नहीं हैं, लेकिन पेट्रोल डला कर फराटे से फिल्मी स्टाइल से भागते हैं, इसका पटाक शेप भी काफी हद तक आपने किया, सब को जागरुप भी किया, मैंने पेपर में देखा और मैंने खुद निउजी बनाया था, उस दारान आपने काफी सजगता से काम किया, कैसा था वो दौर और किस तरह की लोगों में जागरुपता लाई गई और क्या वो लोग पकड़ में आएं? भी हुआ, हमारे पम में भी आये थे गाड़ी लेकर के, पेट्रोल उनने डलाया, बोला कि भई पेट्रोल डालिये, डालने के बाद फिर वो डाले और डालने के बाद वो बिना नंबर की गाड़ी थी, बिना पेमेंट किये चले गई, तो इस चीज को हमारे द्वारा तर ही जट्री तरह से उनको पकड़ा गया, और अभी हम अपने लड़कों को बता दिया है कि भई, कोई भी गाड़ी पुलीस पेट्रोल पंप के अंधर में, हमने तीनों पेट्रोल पंप के कर्मचारी तकि कोई भी कार, रात के समय, या दीन के समय, बिना नमबर प्लेट क कि आती है तो आप उसको पेटरूल नहीं देंगे आप उनको करवाला गाड़ी से बाहर निकलने के बाद में जब उंगता है तब उनको देजिए, पेमेंट पहले लीजिए, उनके बाद उनको देजिए, तब ही मैंने लड़कों को सब जागरूप कर दिया और अभी तीनों पेट्रोल पॉम के कर्मचारी जो है मुस्ताहद है अपनी सिवा में Grand A.C.N. News के दर्शकों से कुछ अपील करना चाहेंगे Grand A.C.N. News के दर्शकों से मैं अपील करना चाहूंगा कि जैसा हमारे भिलाई और दुर्ग शहर की जनता हमारे पुलीस पेट्रोल पॉम सेक्टर 6 नेवई भिलाई 3 पे अपना विश्वास कायम रखी है और हमारे सेक्टर 6 पेट्रोल पॉम को 36 गड़ में कई वर्सों से नंबर वन का तमगा भिलाई दुर्ग की जनता ने दिया है मैं Grand News की तरफ से मैं दुर्ग भिलाई की जनता को 26 जनवरी की हार्दिक शुपकामनाय देता हूँ और मैं उनसे निवेदन करता हूँ कि भिलाई दुर्ग की जो शानती कायम है इस शानती को कायम करने के लिए आप सब हमें मदद करते रहे इसके लिए मैं आपसे निवेदन और कामना करता हूँ सर आपका बहुत बहुत धन्या शुक्रिया तो ये थे एसाई शेख मुस्ताक दो वर्षों से यहां पेटलपम में अपनी सिवाएं दे रहे हैं कर्मियों के हर सुख दुख को अपना समझ कर साजह ये लोगों के साथ करते हैं किसी हद तक उनकी समझ से आएं दूर करने का प्रयास भी लगातार ये करते हैं तो हमारे साथ बने रहे और देखते रहे ग्रेंड एसे निव्स नमस्कार